इस वीडियो से मैं रेविट की फैमिली के ट्यूटोरियल स्टार्ट करने जा रहा हूँ। मुझे बहुत सारे मैसेजेस और कमेंट्स आती हैं कि रेविट की लाइब्रेरी नहीं है। कुछ तो प्रॉब्लम्स जब हो जाती है जब आप रेविट को इंस्टॉल करते हैं या डाउनलोड करते हैं कि जैसे भी करते हैं तो उसमें रेविट की लाइब्रेरी रह जाती है, वो नहीं आती। तो बहुत सारे जो हैं उस पर काम नहीं कर पाते बिना लाइब्रेरी के। तो कुछ को मैं सेंड कर देता हूँ और बहुत सारों के पास नहीं है। तो ज़रूरी नहीं है रेविट की लाइब्रेरी हो, आप अपनी लाइब्रेरी बना सकते हैं, अपने कंटेंट तैयार कर सकते हैं। जैसे अगर आपने ऑटोकेड पर काम किया है तो ऑटोकेड में भी सब कुछ बनाना ही पड़ता है। अगर आप कोई चीज़ बनाते हैं तो उसमें ब्लॉक बनाते हैं, डोर्स हों या फर्नीचर्स हों, जो भी कुछ हों, उसके लिए आप ब्लॉक्स बनाते हैं और उनको यूज़ करते हैं। तो इस तरह से हम रेविट में भी अपनी लाइब्रेरी बना करके रख सकते हैं और उसको हम फिर अपने किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम रेविट की फैमिलीज़ बोलते हैं, यानी कि जो रेविट की जैसे ऑटोकेड में ब्लॉक्स होते हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखें, ये हमने रेविट 2017 ओपन कर रखा है और यहाँ पर सबसे ऊपर देखें, ये यहाँ पर ये प्रोजेक्ट सेक्शन होता है। जो भी हम प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे वो हम इस सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। और ये नीचे फैमिलीज़ का सेक्शन है, यहाँ पर ये रिसेंट जो फैमिली हमने ओपन कर रखी होंगी यहाँ पर ये उसको दिखाएगा। और कोई न्यू फैमिली हमें बनानी है तो हम यहाँ से न्यू फैमिली बनाएंगे, और कोई बनी हुई है उसको एडिट करना है या उसमें कुछ काम करना है उसको हम ओपन करके बनाएंगे। और यहाँ पर ये कंसेप्चुअल मास होता है। बहुत सारी लाइब्रेरी आपको ऑटोडेस्क सीक पर भी मिलेंगी। अगर आप ऑटोडेस्क सीक पर क्लिक करेंगे तो ये आपको उसकी वेबसाइट पर भेजेगा और वहाँ से आप बहुत सारे लाइब्रेरी कंटेंट डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। तो इस वीडियो से मैं लाइब्रेरी बनाने सिखाने जा रहा हूँ, तो आप सभी इनको स्टेप बाय स्टेप देखें और फॉलो करें। और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स आती हैं, आप जो Facebook का ग्रुप है मेरा Gulshad dis Gulshad Ansari discussion group, तो आप उस पर जाकर वहाँ पर पोस्ट कर सकते हैं ग्रुप को ज्वाइन करके। और नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिए हुए हैं, आप उनको चेक कर सकते हैं। और गुलशाद एकेडमी पर जाकर और भी कोर्स आप सीख सकते हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं और भी आएंगे नेक्स्ट टाइम में, फ्री कोर्सेज हैं सभी। तो आप ग्रुप ज्वाइन करें, कोई पैसा नहीं लगते हैं उसमें भी। और Facebook का पेज है एक लर्न रेविट के नाम से, आप उसको भी लाइक करें जिससे आपको न्यूज़ अपडेट्स मिलती रहेंगी। सब कुछ फ्री है। और आप शेयर करें, शेयर करने में भी पैसे नहीं लगते। अगर आप शेयर करेंगे मुझे फीडबैक मिलेगा, मुझे आपकी सपोर्ट मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं हम। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ से न्यू फैमिली ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसके कोई पॉइंट्स बताऊंगा, जो मेन पॉइंट्स हैं वो ज़रूरी हैं। जैसे मैंने यहाँ पर न्यू पर क्लिक करा, या फिर यहाँ पर आप जाकर क्लिक करेंगे और यहाँ पर न्यू पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करेंगे फैमिली, तो दोनों जगह से वही काम करेगा। हमने क्लिक किया न्यू, तो न्यू पर क्लिक करते ही हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। ये चीज़ हमारे पास होनी बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास ये चीज़ नहीं है, आप मुझे वीडियो की कमेंट में लिख सकते हैं या फिर आप Facebook का ग्रुप ज्वाइन करें और वहाँ पर आप अपनी जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, आप उनको वहाँ पर पोस्ट कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेकर भी आप वहाँ पर ग्रुप में पोस्ट कर सकते हैं। तो जब हमने यहाँ पर न्यू पर क्लिक किया तो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। उसके बाद यहाँ पर ये सब अलग कैटेगरी की फैमिलीज़ आती हैं। ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले मैंने जैसे कोई भी यहाँ पर एक फ़ाइल ओपन करा ली, मैंने यहाँ पर जेनरिक मॉडल मैंने इसको ओपन करा लिया। ये हमारी फैमिली का यूज़र इंटरफेस है जहाँ पर हम फैमिली क्रिएट करते हैं। तो आप देख सकते जब हम प्रोजेक्ट पर काम करते हैं तो हमें कुछ और नज़र आता है और अब हम फैमिली हमने ओपन की है तो हमें कुछ और नज़र आ रहा है। यहाँ पर ये प्रोजेक्ट ब्राउज़र है जैसे प्रोजेक्ट में होता है और यहाँ पर ये प्रॉपर्टीज़ है। आप इनको अपने हिसाब से कहीं पर भी रख सकते हैं। अगर आपको रेविट नहीं आता तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करें और शुरू से रेविट को सीखें, उसके बाद ये चीज़ सीखें, नहीं तो आपके ये समझ में नहीं आएगा। या फिर आप यूट्यूब पर जाएं, यूट्यूब ओपन करें इंटरनेट एक्सप्लोरर में, यूट्यूब ओपन करें और यहाँ पर मेरा नाम लिखें। इसमें मेरा नाम लिखने के बाद आप इसको सर्च करें तो यहाँ पर आपको ये मेरा चैनल का आएगा सबसे ऊपर और कुछ यहाँ पर ये वीडियोज़ हैं, ये भी मेरी हैं। आप यहाँ से जाकर या इस पर क्लिक करके भी मेरे चैनल पर जा सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं। 152 वीडियोज़ हैं। या फिर आप यहाँ पर सर्च बार में लिखें Revit Tutorials, इस पर लिखने के बाद एंटर करें और कुछ नीचे दो चार के बाद में यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा Autodesk Revit full tutorials for beginners in Hindi Urdu. यानी कि यहाँ पर आपको जो भी मिलेगा तो यहाँ पर मेरा नाम आएगा नीचे Gulshad Ansari. आप यहाँ पर क्लिक करें, ये 26 वीडियोज़ हैं, इसमें अभी और भी ऐड होने वाली हैं। तो आप इस पर यहाँ पर क्लिक करें और सीखना शुरू करें। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे प्ले ऑल, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे प्ले ऑल और यहाँ पर और यहाँ पर आपको ये वीडियोज़ मिलेंगे। आप यहाँ से ये वीडियोज़ सभी देख सकते हैं अगर आपको रेविट नहीं आता। तो हम बात कर रहे थे यूज़र इंटरफेस की। ये प्रोजेक्ट ब्राउज़र होता है यहाँ पर और ये प्रॉपर्टीज़ होती है। उसके बाद अगर आपको इसमें प्रोजेक्ट ब्राउज़र या प्रॉपर्टीज़ शो नहीं कर रहा तो आप यहाँ पर क्लिक करें व्यू टैब पर और यहाँ पर देखें यूज़र इंटरफेस में प्रोजेक्ट ब्राउज़र और प्रॉपर्टीज़, ये दोनों आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं और सिंपली ड्रैग करके आप इनको कहीं भी रख सकते हैं, जैसे भी आप रखना चाहते हैं इनको अपने अकॉर्डिंग इनको रख सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर ये सबसे ऊपर क्विक एक्सेस मेन्यू बार होती है, जिसमें कुछ कमांड होती हैं जैसे न्यू, ओपन, सेव वगैरह, अंडू, रिडू। और ये टाइटल बार होती है जो हमें प्रोजेक्ट हमारा जो भी हम चीज़ बना रहे हैं वो किस नाम से वो यहाँ पर शो करेगी। और यहाँ पर ये कुछ साइन इन के ऑप्शंस होते हैं इसमें ऑटोडेस्क में। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास रिबन होती है और रिबन में कुछ टैब्स होती हैं जैसे क्रिएट टैब, और क्रिएट टैब में ये हमें यहाँ पर मिलेगा फॉर्म पैनल जिसमें हम ज्योमेट्री बनाएंगे, मॉडल क्रिएट करेंगे। और यहाँ पर ये मॉडल होता है, ये सब इस तरीके से है। इंसर्ट टैब, सब टैब में अलग-अलग चीज़ होती हैं। तो इसमें हम यहाँ से शुरू करेंगे। ये यूज़र इंटरफेस होता है फैमिली का। ये चीज़ हम दो तरीके से बना सकते हैं। जो हम फैमिली बनाना चाहते हैं रेविट की, वो हम दो तरीके से बना सकते हैं। एक तो इस तरीके से जैसे मैंने ओपन किया है, यहाँ पर कुछ भी चीज़ बना लें और उसको सेव करा लें, और उसके बाद आप उसको प्रोजेक्ट में लोड करके उसको किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। या फिर दूसरा तरीका होता है, आप न्यू प्रोजेक्ट ओपन करें। ये हमारा न्यू प्रोजेक्ट है। अभी यहाँ पर हमें ये चीज़ नहीं मिलेगी जो उसमें नज़र आ रही थी हमें फैमिली के यूज़र इंटरफेस में, फॉर्म वगैरह यहाँ पर था जो अभी यहाँ पर नहीं है। वो चीज़ यहाँ पर भी आ जाती है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कंपोनेंट पर और यहाँ पर क्लिक करेंगे मॉडल इन प्लेस और यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, आप किस डिसिप्लिन में काम कर रहे हैं, आर्किटेक्चर वगैरह में जिसमें भी, और उसके बाद यहाँ पर ये कैटेगरीज हैं, जो भी चीज़ आपको बनाना है ओके करेंगे और यहाँ पर उसका नाम देंगे, उसके बाद ओके करेंगे तो वही चीज़ आपको यहाँ पर नज़र आएगी जो वहाँ पर हम देख रहे थे। फॉर्म टैब था, मॉडल टैब था, कंट्रोल, कनेक्टर्स वगैरह। तो ये चीज़ें यहाँ पर भी बना सकते हैं, लेकिन इसका इतना फ़ायदा नहीं है। अगर ज़रूरी है मॉडल हमें अपने प्रोजेक्ट में ही बनाना तब हम यहाँ से बनाएंगे। अगर हमारे पास यहाँ पर हम बना लेंगे कोई भी मॉडल, कोई भी फैमिली हम यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे मॉडल इन प्लेस करके, तो इसका हम इसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसको दूसरे प्रोजेक्ट में यूज़ करना चाहते हैं तो थोड़ा डिफ़िकल्ट पड़ता है। और अगर आप बाहर से उसको बनाएंगे, न्यू फैमिली क्रिएट करके यहाँ से, यहाँ से बनाएंगे, जैसे मैंने बना रखा था, मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ से। अगर आप यहाँ पर कोई भी ब्लॉक बनाएंगे यानी कि फैमिली बनाएंगे, मॉडल बनाएंगे, उसको आप किसी भी प्रोजेक्ट में बाद में लोड करा सकते हैं। आप इसको सेव करा देंगे अपनी फोल्डर में, कंप्यूटर की डायरेक्टरी में, कहीं पर भी आप इसको सेव करके और किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको लोड कर सकते हैं और आप किसी भी फ्रेंड के साथ में उसको शेयर कर सकते हैं। तो अपने मॉडल्स बनाएं स्टेप बाय स्टेप, जैसे जैसे मैं आपको सिखाऊंगा आप बस उसको वैसे ही बनाएं और अपना प्रैक्टिकल करें। और अपना जो भी चीज़ आप बनाते हैं, जो भी मेरे से वीडियो से सीखने के बाद आप कुछ भी चीज़ बनाते हैं, आप उसको Facebook जो ग्रुप है मेरा उसमें Join करें, उसमें उसको पोस्ट करें। Facebook Group को Join करके उसमें आप पोस्ट करें, अपना जो भी आपका काम है उस ग्रुप में जाकर उसको पोस्ट करें।
ठीक है, जितने भी स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, जो भी कोई वीडियो देख रहा है, ये स्टूडेंट्स हो या कोई जॉब करने वाला हो, जो भी वीडियोस देख रहा है वो ग्रुप को भी ज्वाइन करे, Facebook पेज को भी लाइक करे और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि जिससे आपको कोई भी मैं न्यू न्यू वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि मुझे आपका सपोर्ट मिलेगा तो मैं उतना ही ज़्यादा इसमें आगे बढ़ूंगा, उतना ही ज़्यादा मैं वीडियोस बनाऊंगा, उतने ही ज़्यादा आपको ट्यूटोरियल्स मिलेंगे। तो ये यूज़र इंटरफेस होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें मॉडल स्टार्ट करेंगे। मैं सबसे पहले ये चीज़ सिखाऊंगा, ये चीज़ हम कैसे बनाते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें। वीडियो को शेयर करने में पैसे नहीं लगते। आप प्लीज़ वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में और गरीबों की मदद करें, साफ़ सफाई का ध्यान रखें। Thank you.